हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? सब बढ़िया? सो, पिछली क्लास में हमने मनुष्य में पोषण किस तरीके से होता है वो सब बातें डिस्कस की थी। उसके अलावा हमने ये भी बताया था कि पादपों में पोषण किस तरह से होता है, मनुष्य में पोषण किस तरह से होता है। ठीक है, तो आज की क्लास में हम बात करेंगे श्वसन की प्रक्रिया के बारे में कि श्वसन किस तरीके से होते हैं, किस तरीके से होता है, कितने प्रकार का होता है श्वसन। ठीक है, तो उनके बातें में हम उनके बारे में हमें आज सारी बातें डिस्कस करनी है। सो, सबसे पहले इसकी परिभाषा क्या होती है कि श्वसन आखिरकार होता क्या है। तो हम ये बोलेंगे कि ऊर्जा उत्पादन के लिए, ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिकाओं में भोजन का जो विखंडन होता है उसी को कोशिकीय श्वसन या फिर श्वसन कहा जाता है। एक बार दोबारा से डिस्कस करते हैं। ऊर्जा उत्पादन के लिए, ऊर्जा के उत्पादन के लिए कोशिकाओं में भोजन का विखंडन जो है उसी को श्वसन कहा जाता है। ठीक है, अब जो ग्लूकोज का विखंडन है वो किस तरीके से होता है वो हमें देखना है। उसके लिए हम ये बोलेंगे कि तीन तरह से उसका विखंडन हो सकता है। सबसे पहले क्या ग्लूकोज जो है आपका, उसमें कितने कार्बन हैं? सिक्स कार्बन है। क्या फॉर्मूला होता है? C six H twelve O six, ये फॉर्मूला होता है ग्लूकोज का। तो कोशिका द्रव्य में यानी कि साइटोप्लाज्म में ये किसमें परिवर्तित हो जाएगा? पाइरुवेट में। पाइरुवेट में कितने कार्बन होते हैं? तीन। सो तीन वायु में अणु और ऊर्जा, यहाँ क्या क्या निकलेगा? तीन वायु में अणु और ऊर्जा। सबसे पहले क्या हुआ? ग्लूकोज किसमें बदल गया? पाइरुवेट में। अब ये जो पाइरुवेट है ये तीन तरीके से रिएक्शन कर सकता है। ठीक है, पहला तो हम ये बोलेंगे जब ऑक्सीजन की उपस्थिति होती है। ठीक है, दूसरा हम ये बोलेंगे जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होती है, और तीसरा हम ये बोलेंगे कि जब ऑक्सीजन की कमी होती है। तो ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले पाइरुवेट जो है हम देखते हैं ऑक्सीजन की अनुपस्थिति। अगर वहाँ पे ऑक्सीजन अब्सेंट है तो क्या होगा, वो किस में बदल जाएगा पाइरुवेट? इथेनॉल में, कार्बन डाइऑक्साइड में और ऊर्जा में। ठीक है, अगर ऑक्सीजन बिल्कुल अब्सेंट है, अगर बिल्कुल है नहीं वहाँ पे ऑक्सीजन, तो क्या होगा, वो किस में बदल जाएगा? इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा में। और ये कहाँ पे होता है? ईस्ट के केस में। ठीक है ना, ये कहाँ होता है? ईस्ट के केस में। तो इथेनॉल का अगर फॉर्मूला आपसे पूछा जाए तो आप ये बोलेंगे C two H five O H ये होता है इथेनॉल का फॉर्मूला। ठीक है, सो ऑक्सीजन की जब अनुपस्थिति होगी तो पायरुवेट क्या बनाएगा? इथेनॉल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा। कहाँ पे हो रहा है? ईस्ट के केस में। ठीक, देन दूसरा जो तरीका है वो है ऑक्सीजन का अभाव। अगर ऑक्सीजन का अभाव है, बिल्कुल पूरी तरह से ऑक्सीजन अब्सेंट नहीं है वहाँ पे, वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी हो रही है, तो क्या बनाएगा? लैक्टिक एसिड, लैक्टिक अम्ल बनाएगा और ऊर्जा बनाएगा। और ये होता कहाँ है? हमारी मसल्स में, यानी कि पेशी कोशिकाओं में। ठीक है, इस तरीके की जो रिएक्शन है वो कहाँ पे होती है? हमारी पेशी कोशिकाओं में ऐसी रिएक्शन होती है, जहाँ पे पायरुवेट जो है वो क्या बना लेगा? लैक्टिक अम्ल और ऊर्जा। ठीक है, लैक्टिक अम्ल में भी कितने होते हैं कार्बन के अणु? तीन कार्बन अणु होते हैं। आई बात समझ में? तीसरा, जब ऑक्सीजन उपस्थित होती है, जैसे कि हमारे पूरे वातावरण में है, अभी ऑक्सीजन उपस्थित है, तो क्या होगा? वो क्या बना देगा? ये जो पायरुवेट है ये पूरी तरीके से टूट जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा में ये परिवर्तित हो जाएगा। और इस तरीके की रिएक्शन कहाँ होती है? ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, क्लियर हुई बात आपको यहाँ तक? क्या बताया मैंने कि ग्लूकोज का विखंडन करना है, पायरुवेट में टूटेगा तो तीन रिएक्शन होंगी, तीन तरीके से वो पायरुवेट जो है वो रिएक्शन शो करेगा। पहला तो जब ऑक्सीजन पूरी तरह एब्सेंट है, जब ऑक्सीजन पूरी तरह प्रेजेंट है, और तीसरा जब ऑक्सीजन का अभाव है, यानी कि कमी है वहाँ पे। तो जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होती है, जैसे कि ईस्ट के केस में, तो वहाँ पे क्या बन जाता है? इथेनॉल बन जाता है। ऐसे ही जब ऑक्सीजन का अभाव हो जाता है तो वहाँ पे लैक्टिक एसिड बन जाता है, लैक्टिक अम्ल। और अगर ऑक्सीजन की उपस्थिति हो जाती है तो वो जो पायरुवेट है वो पूरी तरह टूट जाएगा, किसमें? कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा में। ये होता है हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, श्वसन दो तरीके का होता है, एक वायवीय श्वसन, एक अवायवीय श्वसन। ठीक है, तो नाम से पता चल रहा है कि जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है उसको वायवीय श्वसन बोलते हैं, और जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है उसको अवायवीय श्वसन बोला जाता है। तो देखते हैं पूरे के पूरे पॉइंट जो हैं आपके लिए इम्पोर्टेंट हैं, यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। सो पहला क्या है पॉइंट कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है वायवीय श्वसन। इधर क्या लिखा है? ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है।
दूसरा हम क्या बोलेंगे, ग्लूकोज का पूर्ण उपचयन होता है। ग्लूकोज का जो मॉलिक्यूल है उसका पूर्ण उपचयन होगा पूरे तरीके से, और क्या बनेगा, क्या मुक्त होगा, कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और ऊर्जा, ये सारी चीज़ें मुक्त होती हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, ग्लूकोज का अपूर्ण उपचयन होता है, ग्लूकोज पूरी तरीके से नहीं टूटेगा, और क्या मुक्त होगा, इथेनॉल, लैक्टिक अम्ल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा, ये सब मुक्त होते हैं। ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है, आपको ध्यान रखना है। तीसरा हम ये बोलेंगे कोशिका द्रव्य पे माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। जो वायवीय श्वसन है वो कहाँ होगा, ये भी आपसे पूछा जाता है। तो कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म में और माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। लेकिन ये जो अवायवीय श्वसन है ये सिर्फ और सिर्फ कोशिका द्रव्य में होता है, ठीक है। उसके बाद अधिक ऊर्जा उत्पन्न होती है, यहाँ पे हम ये बोलेंगे 36 ATP बनते हैं, ठीक है। ATP यानी कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, जिस जो ऊर्जा का स्रोत है हमारे लिए। यहाँ पे कम ऊर्जा उत्पन्न होती है, कितनी, हम ये बोलेंगे 2 ATP। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 2 ATP बनते हैं, यहाँ पे 36 ATP बनते हैं। इसलिए अधिक ऊर्जा कहाँ पे उत्पन्न होगी, वायवीय श्वसन में। इसका उदाहरण क्या हम बोलेंगे, मानव जो है वो इसका उदाहरण है। लेकिन यहाँ पे अवायवीय में हम क्या बोलेंगे, उदाहरण ईस्ट, अभी आपको बताया था, ठीक है। देन जो स्थलीय जीव होते हैं वो ऑक्सीजन लेते हैं, जो वायुमंडलीय ऑक्सीजन है वो वाली। लेकिन जो जीव जल में रहते हैं, जो पानी में रहते हैं, वो डायरेक्टली नहीं ले सकते ऑक्सीजन को, ठीक है, वो पानी में घुली हुई ऑक्सीजन ही इस्तेमाल कर पाते हैं। इसलिए जो उनकी श्वसन देर दर है जो वो थोड़ी ज़्यादा तेज़ होती है, ठीक है। यही पॉइंट लिखा है कि स्थलीय जीव वायुमंडलीय ऑक्सीजन लेते हैं, परंतु जो जीव जल में रहते हैं उन्हें जल में विलय ऑक्सीजन ही उपयोग करने की आवश्यकता होती है, ठीक है। इसीलिए जलीय जीवों की श्वास दर जो है वो स्थलीय जीवों की अपेक्षा अधिक द्रुत होती है। ये भी आपसे पूछ सकते हैं। सो यहाँ तक आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब हम बात करते हैं मानव श्वसन तंत्र के बारे में कि मनुष्यों में श्वसन तंत्र किस तरीके से होता है, ठीक है, क्या-क्या उसके पार्ट होते हैं, ठीक है, और डायग्राम के थ्रू इसको समझाया हुआ है। तो सबसे पहले आप एक चीज़ देखिए कि हम जो है वायु को अपने अंदर लेते हैं, किसकी मदद से? नासाद्वार की मदद से। ठीक है, मनुष्य वायु को नासाद्वार की मदद से अपने अंदर ग्रहण करते हैं। पहला पॉइंट ये रहा आपका नासाद्वार, यहाँ से वायु जो है वो ग्रहण कर ली। ठीक है, उसके बाद नासाद्वार में जाने वाली वायु मार्ग में उपस्थित, जो नासाद्वार में वायु गई है वो अपने मार्ग में उपस्थित महीन बालों द्वारा, नाक के अंदर क्या होते हैं, बाल होते हैं बहुत ज़्यादा, उन द्वारा निसंपदित हो जाती है, जिससे कि शरीर में वायु, धूल और दूसरी अशुद्धियां रहित होती हैं। ठीक है, तो बाल क्या काम करते हैं, जो अशुद्धियां हैं उनको दूर करने का काम भी बाल करते हैं। इस मार्ग में श्लेष्मा की एक परत होती है, जो म्यूकस है उसकी भी एक परत होती है इस मार्ग में। ठीक है, तो सबसे पहले क्या बताया आपको कि वायु को नासाद्वार की मदद से शरीर के अंदर ली जाती है। ठीक है, उसके बाद नासाद्वार के बाद जो वायु है वो कहाँ पहुंचेगी, ग्रसनी में। ये आप देख सकते हैं नासाद्वार से ये पहुंची है, मैं इनको लेबल कर देता हूँ, एक नंबर, दो नंबर ग्रसनी में। ठीक है, उसके बाद ग्रसनी से वायु जो है वो कहाँ पहुंचेगी, कंठ में। आप देख सकते हैं कंठ में पहुंचेगी। कंठ से वायु कहाँ पहुंचेगी, श्वास नली में। देख लीजिए श्वास नली, उसके बाद श्वास नली से श्वसनी, ठीक है, श्वसनी से श्वसनिका, और श्वसनिका से फिर फुफ्फुस में, फुफ्फुस से कुपिका कोश में, और कुपिका कोश से फिर रुधिर वाहिकाएं जो है उसको अलग अलग जगह भेज देती हैं। सो ये आप देख सकते हैं फुफ्फुस, उसके बाद कुपिका कोश, ठीक है, और इन कुपिका कोश से जो रुधिर वाहिकाएं होती हैं वो सारे शरीर में इस वायु को पहुंचा देती हैं। एक बार दोबारा देखते हैं कि हमने नासाद्वार से वायु को अपने अंदर लिया, ठीक है, ग्रहण किया। नासाद्वार से वो वायु कहाँ पहुंचेगी, ग्रसनी के अंदर। आप देख सकते हैं इस चित्र में ग्रसनी में, ग्रसनी से जो वायु है वो कहाँ पहुंची, कंठ में। कंठ से फिर वो वायु कहाँ पहुंचेगी, श्वास नली में। ये देख सकते हैं। ठीक है, श्वास नली से वो वायु पहुंचेगी श्वसनी में। ठीक है, श्वसनी से श्वसनिका, और श्वसनिका से फिर वो वायु फुफ्फुस के अंदर पहुंचती है। फेफड़े जो होते हैं हमारे, वहाँ पे, वहाँ पे क्या होती हैं, कुपिका कोश पर मौजूद होता है। तो कुपिका कोश जो है वो क्या करता है उसके बारे में बताया है। फुफ्फुस में फुफ्फुस के मार्ग में छोटी-छोटी नलिकाओं में विभाजित हो जाता है। जो फुफ्फुस है, जो मार्ग है, वो छोटी-छोटी नलिकाओं में विभाजित हो जाता है, जैसे आपकी श्वसनिका होगी, कूपिका कोश होगी, ये सब, जो अंत में गुब्बारे की रचना में अंतकृत हो जाता है, जिसे क्या कहा जाता है? कूपिका कहा जाता है। उसके बाद कूपिका एक सतह उपलब्ध करवाती है जिससे गैसों का विनिमय हो सकता है। कूपिका जो है एक सतह उपलब्ध करवाएगी जिससे जो गैस, जो गैसेज हैं, आपकी ऑक्सीजन है, CO2 है, इनका विनिमय हो जाता है। तो ये भी ज़रूरी पॉइंट है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि गैसों का विनिमय कहाँ होता है, तो आप बोलेंगे कूपिका के अंदर। ठीक है, सो ये पूरा जो है आपको ध्यान रखना है, यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। ठीक है, मानव श्वसन क्रिया जो है वो दो तरीके से होती है, एक होती है अंतःश्वसन और दूसरी होती है उच्छ्वसन। ठीक है, तो इंग्लिश में इसको इनहेलेशन एक्सहेलेशन या फिर इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन भी बोलते हैं, कि सांस को अंदर लेके जाना उसको बोलते हैं अंतःश्वसन। ठीक है, और सांस को बाहर छोड़ना उसको क्या बोलते हैं? उच्छ्वसन। ठीक है, देखते हैं इनके बारे में। सबसे पहला है कि वृक्षीय गुहा जो है वो यहाँ पे फैलती है। कब? अंतःश्वसन के दौरान जो वृक्षीय गुहा है, जो आपकी चेस्ट कैविटी होती है, वो फैलती है, लेकिन जो वृक्षीय गुहा है उच्छ्वसन के दौरान वो अपने मूल आकार में आ जाती है। ठीक है, और ये काम कौन करता है? यहाँ पे डायफ्राम भी इन्वॉल्व होता है। जो डायफ्राम है वो एक मसल्स की एक लेयर ही होती है। ठीक है, डायफ्राम एक मसल की लेयर होती है जो कि अंतःश्वसन और उच्छ्वसन में सहायक होती है। ठीक है, देन पसलियों से संलग्न जो पेशिकाएं हैं वो सिकुड़ जाती हैं। यहाँ पे ध्यान रखना है, अंतःश्वसन में पसलियों, पसलियों से संलग्न पेशियां, पेशियां जो है वो सिकुड़ जाती हैं। यहाँ पे क्या बोलेंगे हम लोग कि पसलियों की जो पेशियां, जो पेशियां हैं वो शिथिल हो जाती हैं। यहाँ पे क्या थी? सिकुड़ रही थी, लेकिन यहाँ पे वो शिथिल हो जाती हैं। उसके बाद वक्ष ऊपर और बाहर की ओर गति करता है। आप सोच के देखिए कि जब आपने सांस को अंदर लिया तो जो वक्ष है वो ऊपर की ओर गति करता है। ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या करेगा, जब हम सांस को छोड़ते हैं तो जो वक्ष है वो अपने आकार में पहुंच जाता है, वक्ष अपने स्थान पर वापस आ जाता है। ठीक है, उसके बाद गुहा में वायु का दाब कम हो जाता है। अंदर जो है गुहा के अंदर वायु का जो दाब है वो कम हो जाता है। कहाँ पे? अंतःश्वसन के बारे में जब हम बात करेंगे। ऐसे ही वायु फेफड़ों में भर जाती है। अगर दाब कम हुआ तो वायु जो है वहाँ पे भर जाएगी। लेकिन यहाँ पे बिल्कुल उल्टा होता है इससे, गुहा में वायु का दाब बढ़ जाएगा और अगर दाब बढ़ गया तो वायु जो है फेफड़ों से बाहर हो जाती है। वायु में मेनली कौन सी गैस? CO2, carbon dioxide जो है वो फेफड़ों से बाहर निकल जाती है। ठीक है, तो ये प्रोसेस होती है अंतः अंतःश्वसन और उच्छ्वसन की। ठीक है, यहाँ इनके बारे में पूरा आपको बता दिया है। यहाँ से डिफरेंस इनके पूछ सकते हैं कि क्या-क्या इनमें डिफरेंसेस होते हैं, किसमें, उच्छ्वसन और अंतःश्वसन में। तो ये भी इम्पोर्टेंट है, आपको ज़रूर ध्यान रखना है इस चीज़ को। उसके बाद कुपिका रक्त व ऊतकों के बीच गैसों का आदान प्रदान वो कैसे होता है? तो सबसे पहले अगर ऑक्सीजन की बात करें तो जो एयर है, जो वायु है, जो ऑक्सीजन से समृद्ध है, ऑक्सीजन रिच जो वायु है वो कुपिका से रक्त वाहिका में जाएगी। ठीक है, रक्त वाहिका से ऑक्सीजन आरबीसी में हीमोग्लोबिन के साथ मिलके, हीमोग्लोबिन एक पिगमेंट है हमारे अंदर, हमारा जो खून है वो कैसा होता है, लाल कलर का होता है। किसकी वजह से होता है? वो होता है हीमोग्लोबिन की वजह से, हीमोग्लोबिन। तो ये हीमोग्लोबिन जो है ये ऑक्सीजन के साथ बाइंड कर जाता है, मिल जाता है। ठीक है, तो ऑक्सीजन आरबीसी में हीमोग्लोबिन के साथ मिलकर HbO2 बनाती है। क्या अगर ये दोनों मिल जाएंगे तो क्या बन जाएगा हमारे पास, HbO2। हीमोग्लोबिन और ऑक्सीजन के मिलने से बना है। उसके बाद धमनी द्वारा ऑक्सीजन ऊतकों में पहुंचती है। उसके बाद जो ऑक्सीजन है वो कहाँ पे पहुंचेगी, ऊतकों में, टिश्यूज में पहुंचेगी। वहाँ से फिर ग्लूकोज जो है उसका ऑक्सीकरण होगा और वहाँ से CO2 का उत्पादन हो जाता है। ठीक है, एक बार फिर से देखते हैं कि वायु जो ऑक्सीजन से समृद्ध थी वो कुपिका से रक्तवाहिका, रक्तवाहिका से वो ऑक्सीजन और आरबीसी में जो हीमोग्लोबिन है उसके साथ मिल करके HbO2 बना लेगी। ठीक है, वो HbO2 धमनी द्वारा ऑक्सीजन जो है वो ऊतकों में पहुंचती है। ऊतक से वो ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होगा और ऑक्सीकरण के बाद में जो CO2 है वो उसका उत्पादन हो जाता है। कहाँ पे होगा, ऊतकों में। ठीक है, अब बात करते हैं ऑक्सीजन के बारे में। अब CO2 के आदान प्रदान के बारे में अगर हम बात करें तो जो CO2 जो ऊतकों में बनी थी, अभी आपने देखा था इससे पहले जब ऑक्सीजन का आदान प्रदान देखा था, तो वहाँ से जो CO2 ऊतकों में बनती है वो पहुँचेगी रक्त वाहिका में। ठीक है, वहाँ से CO2 का रक्त में विसरण हो जाता है।
उसके बाद रक्त वाहिका द्वारा कूपिका में पहुंचेगी, ठीक है। कूपिका में CO2 का फिर से विसरण हो जाएगा और ऐसे CO2 का मोचन हो जाता है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं आपके बोर्ड एग्जाम में, आपको इसको भी ध्यान रखना है। उसके बाद एक और पॉइंट है कि जैसे जैसे जंतुओं का जो आकार है वो बड़ा हो जाता है तो वहाँ पे अकेला जो विसरण दाब है वो ऑक्सीजन पहुँचाने में समर्थ नहीं रह पाता, हमें उसके अलावा किसी और की भी ज़रूरत पड़ती है। तो जैसे जैसे जंतुओं के शरीर का आकार बढ़ता है तो अकेला विसरण दाब शरीर के सभी अंगों में ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए अपर्याप्त हो जाता है, उसकी दक्षता जो है वो कम हो जाती है, ठीक है। तो इस अवस्था में क्या किया जाए, तो वहाँ पे हम बोलेंगे कि मानव में श्वसन वर्णक हीमोग्लोबिन है। हीमोग्लोबिन जो पिगमेंट है वो होगा जो कि ऑक्सीजन के लिए उच्च बंधुता रखता है। हीमोग्लोबिन क्या करेगा, जो हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजन के साथ मिलकर, और वो भी कितने, चार ऑक्सीजन के साथ मिलता है हीमोग्लोबिन, और वो क्या बना लेगा, एच बी ओ टू बना लेगा, ठीक है। ये ऑक्सीजन के साथ उच्च बंधुता रखता है। तो यह वर्णक जो है लाल रुधिर कणिकाओं में उपस्थित होता है। हमारा जो रक्त है उसका जो रंग है वो लाल होता है, आप सभी जानते हैं वो क्यों होता है, इस हीमोग्लोबिन की वजह से, ठीक है। ये हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन का पूरे शरीर में उनको फैला देता है, ऑक्सीजन को भेजता है पूरे शरीर में, ठीक है। कौन, हीमोग्लोबिन। तो ये यहाँ पर हमारा जो सेकंड पार्ट है इस चैप्टर जैव प्रक्रम का, ये कंप्लीट हो गया। अगली क्लास में हम अगला टॉपिक स्टार्ट करेंगे। सो आप यहाँ तक वीडियो को अच्छे से देखिए, कहीं भी कोई डाउट होती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और तब तक हमारे चैनल Todayxp Education को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.